definite integration में हम लोगों ने limit of a sum के process से definite integration को evaluate करना सिखा आईए इसी process पर based कुछ और questions को हम करते हैं पिछले बार जो हमने questions वगर किये थे वो सारे के सारे questions जो थे अपने आप में linear form में थे हमने यही सब questions पिछले बार किये हैं सारे के सारे questions जो हैं अपने आप में linear form में हैं यानि हर जगा x का power 1 है आज limit of a sum में हम जिन questions को करने वाले हैं उसमें x जो है quadratic form में रहेगा आईए हम अपने पहले question की सुरुवात करते हैं हमारा पहला question जो है integration 1 से 3 function के नाम पर हमारे पास है 2x square प्लस 5 dx हमें इसे evaluate करना है limit of a sum के method से इस type के questions जो है board में 6 number में पूछे जाते हैं और चुकि ये थोड़ा process लंबा होता है ध्यान से एक एक step आपको करना रहता है process आपको पता है कि आपको process कौन सा apply करना है 5 simple steps थे उन 5 simple steps के थुरू आप limit of sum के किसी भी question को बड़े आराम से कर सकते हैं चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हमने ये जो हमारा integration है इसे हमने highlight कर लिया i is equal to 1 से लेकर 3 2x square प्लस 5 dx ये हमारा function है अब इस function को अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर हमें a की value 1 मिल रही है b की value हमारे पास 3 है fx जो है हमारा 2x square प्लस 5 ये पूरा हमारा function fx है इसके बाद हम n की value निकालते हैं n की value कैसे निकाली जाती है b minus a upon h करके b की value यहाँ पर है a की value यहाँ पर है put करके solve किया गया तो 2 upon h आ गया ये 2 upon h n की value आई यहाँ से अगर आप इस h को इधर shift करें तो आपको n h is equal to 2 मिल जाएगा n h is equal to 2 मिल जाने के बाद limit of a sum का जो definition था किसी भी definite integration का वो था limit a से b f x dx is equal to limit h tends to 0 h bracket में f a plus f a plus h plus f a plus 2 h plus dash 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 plus f a plus n minus 1 h यही है limit of sum का formula इस formula में हमें बस ये f a f a plus h f a plus 2 h और ये f a plus n minus 1 h इन सब की values को find out करना रहता है values को find out करना बहुत ही simple सा step है हाँ ध्यान से आप यहाँ पर एक एक value को find करेंगे यहाँ पर value को find करते से में अगर plus minus में कोई भी गड़बड हो गई तो पूरा question हमारा गलत हो जाएगा सबसे पहले बात करते हैं हम f a की हमारा इस question में a जो था 1 था a जहाँ पर भी use होगा उसको हम 1 लेकर solve कर रहे हैं इस question में तो सबसे पहले हम बात करते हैं f a की f a का मतलब f1 है अब यह f1 की value हम कैसे निकालें हमारा function जो है fx fx जो दे रखा है 2x square plus 5 दे रखा है x की जगा पर जो value हम यहाँ put करेंगे वही x की जगा पर हम value यहाँ पर भी put करने वाले हैं हम सबसे पहले f1 की value निकाल रहे हैं f1 की value निकालने के लिए x की जगा पर हमने 1 put किया तो हमारे function में भी हमने 1 put किया x की जगा पर हमारा function 2x square plus 5 था तो x की जगह पर हमने 1 put किया अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान से solve करिएगा इसे आपको पूरा solve नहीं करना है इसे पूरा solve नहीं करना है जो जिस form में आ रहा है इसे उसी form में आपको रखना है आप इसे यह नहीं कि इसको पूरा solve करके यहाँ पर 7 लिखे इसको पूरा solve करने पर अपने आप में यह 7 आएगा लेकिन हम इसको 7 नहीं लिखेंगे जो जैसा है इसे इसी form में हम यहाँ रहने देंगे हमारा function देखिए function हमारा दो हिस्से में था तो हर एक बार जब यह value निकलेगी वो अपने आप में दो हिस्सों में रहेगी इसे solve नहीं करना है अभी इसके बाद हम बात करते हैं F A प्लस H की F A प्लस H मतलब A की जगा पर हमने 1 पूट किया तो अब हमें value निकालनी है F 1 प्लस H की यह 1 प्लस H हम किसकी जगा पूट करने वाले हैं X की जगा हमारा function क्या था 2 X स्कौाइर प्लस 5 था उस X की जगा पर हम 1 प्लस H पूट करेंगे तब यह बनेगा 2 bracket में 1 प्लस H का whole स्कौाइर प्लस 5 जैसा कि हमने अभी बात किया था कि इसे हमें इसे हमें उसी फॉर्म में रखना है यानि 2 bracket में 1 प्लस H का whole स्कौाइर प्लस 5 इसे as it is छोड़ देना है फिर हम निकालेंगे F A प्लस 2 H A की जगा पर हम 1 पूट करेंगे तो हमारा बन जाएगा F 1 प्लस 2 H अब यह 1 प्लस 2 H कहां रखेंगे X की जगा कौन से X जो हमारा function में था function क्या था 2 X स्कौाइर प्लस 5 था तो X की जगा पर हमने 1 प्लस 2 H रख दिया तो यह बन गया 2 bracket में 1 प्लस 2 H का whole स्कौाइर प्लस 5 फिर से वही बात हमें इसे solve नहीं करना है इसे as it is जैसा यहां पर है वैसे ही यहां पर भी इसे रखना है फिर हम सबसे last में हमने F A की value निकाल ली हमने F A प्लस H की value निकाल ली F A प्लस 2 H की value हमने निकाल ली अब हमें निकालना है F A प्लस N माइनस 1 H की value F A प्लस N माइनस 1 H का मतलब है A की जगह पर हम one put करेंगे तो ये बनेगा f curly bracket 1 plus n minus 1h अब ये 1 plus n minus 1 into h ये हम किसकी जगा पर put करेंगे ये हम put करने वाले हैं अपने function में x की जगा पर हमारा function था 2x square plus 5 x की जगा पर हमने 1 plus n minus 1 into h रखा और ये whole square वैसे ही है यहाँ पर भी बात वही है हमें इसे solve बिल्कुल भी नहीं करना है जो जैसा है ये वैसे ही रह जाएगा यानि 2 curly bracket 1 plus n minus 1 into h का whole square plus का 5 आप यहाँ एक बात को ध्यान से समझे की हमारा function जो है वो दो हिस्सों में है है अगर ये function दो हिस्सों में है तो यहाँ से ये जितनी भी values निकल रही है सबी values दो-दो हिस्से में निकलेगी और उसे दो-दो हिस्से में ही रखना है आपको उसे आपको solve बिल्कुल नहीं करना है solve करने के लिए कैसे करेंगे ये हम अबी आगे देखते हैं झाल